श्री गुरुब्यो नमहा, I welcome you to Online Teaching Academy एकलेगवा सबसे पहले में आप सब लोगों को हार्विक नमसकार करती हूँ आज हम कक्षा चटी के, CBSE बोड़ है और पद्य है कोई नहीं पराया ठीक है? कवी है गोपाल धास नीरज तोड़े विल सी अबाट फर्स्ट लेकक परिछे देख लेते हैं यह है लेकक, देखो, गोपाल धास नीरज चार जन्वरी 1925 19th इनका जन्म हुआ कब है इनका जन्म? चार जन्वरी 1925 में 1925 में और इनका निधान 19th July 2018 पर 19th July Okay Hindi साहित्यकार शिक्षक एवं कवी सम्मेलनों के मंचों पर खाव यवाचक एवं फिलमों के गीत लेकक ते यह क्या है? Hindi साहित्यकार यानि Hindi के साहित्यकार Hindi writer He is a Hindi writer और शिक्षक एवं कवी यह शिक्षक भी थे और कवी सम्मेलनों के मंचों पर खाव यवाचक एवं फिलमों के गीत लेकक ते ठीक है? वे पहले व्यक्ती थे He was a normal person जिन है शिक्षा और साहित्यके क्षेत्र में शिक्षा और साहित्यके क्षेत्र में In education and in literature के क्षेत्र में भारत सरकार ने दो दो पुरसकार भारत सरकार, Government of India Have given, honored him Okay, have honored him पहले Padmasri से उसके बाद Padma Bhushan इन्होंने Padmasri और Padma Bhushan Award भी ले चुके है और यही नहीं फिलमों में सर्वस्रेष्ट Very best songs also you have given लेकन के लिए उन्हें नगाता तीन बार फिलम फैर पुरसकार भी मिला इनका फिलम फैर पुरसकार भी मिला है चलो आगे देखते हैं यह देखने से आपको क्या लग रहा है कोई नहीं पराया यह पोयम कविता का नाम है कोई नहीं पराया यानि कवी देशकाल तथा जाती पाती कवी देशकाल तथा जाती पाती के बंदन के उपर से उपर उठकर जाती पाती के बंदन से उपर उटकर मानवता का संदेश देते हैं यही है जाती पाती, इनका कुछ जाती नहीं है ठीक है, all come under one, all the religions come under one He doesn't feel that this person comes under this religion, I don't want to talk like that So, जाती पाती बंदन से उपर उटकर मानवता का संदेश देते हैं देख लीजिये, और आगे देखते हैं ठीक है, कोई नहीं पराया, कवी के लिए कोई मनुश्य पराया नहीं है कवी के लिए कोई मनुश्य पराया नहीं है तता यह पूरा संसार उनका ही है, तता पूरा संसार उनका गर है पूरा संसार उनका गर है कोई नहीं पराया ठीक है न? अभी हम पहले पूरा देख लेते हैं विस्थार से ओके? We have four stanzas in this and we'll go for first we'll read all the stanzas and then we'll go for two two lines कोई नहीं पराया मेरा गर सारा संसार है मैं न बंदा हूं देशकाल की जंग लगी जंजीरों में मैं न कड़ा हूं जाती फांती की उंची नीची भीडों में मेरा दर्म न कुछ स्याई शब्दों का सिरफ गुलाम है मैं बस कहता हूं कि प्यार है तो गटगट में राम है मुझसे तुम न कहो मंदिर मस्दिश पर मैं सर टेक दूँ कहीं रहे कैसे भी मुझको प्यार हर इंसान है मुझको अपनी मानवता पर बहुत बहुत अभिमान है यानि गर्व है अरे नहीं देवत्व मुझे तो भाता है मनुझत्व हो और छोड़कर प्यार नहीं स्विकार सकल अमरत्व भी मुझे सुनावो तुम न स्वर्ग सुक की सुकमार कहीं मुझे न सुनावो स्वर्ग की सुकमार कहानिया मेरी धर्ती सौ सौ स्वर्गों से मेरी धर्ती सौ सौ स्वर्गों से ज्यादा सुक्मार है कोई नहीं पराया मेरा गर संसार है मेरा गर सारा संसार है मैं सिकलाता हूँ कि ये तीसरा पंक्ती है मैं सिकलाता हूँ कि जियो और जिने दो संसार को मैं सिकलाता हूँ कि जियो और जिने दो सारे संसार को दो संसार को जितना ज्यादा बांट सको तो बांटो अपने प्यार को, जितना हो सका बांटो अपने प्यार को हसो इस तरह हसे तुमारे साथ दलित यह दूल भी, चलो इस तरह कुछल न जाए पग से कोई शूल भी सुकन तुमारा केवल जग का भी उसमें कुछ भाग है, फूल ढाल का पीछे पहले उपवन का शूल है कोई नहीं पराया, मेरा गर सारा संसार है अभी देखते हैं, फूर्थ स्टैंजा, यह चौथा पंक्ती मुझे मिली है प्यास विशमता का विश पीने के लिए मैं जन्मा हूँ, नहीं स्वयम हित, जग हित जीने के लिए मुझे दी गई आग की इस थम में मैं आग लग सकूँ गीत मिले इसलिए की जग की सारी पीडा गा सकूँ मेरे धर दी ले गीतों को, मेरे धर दी ले गीतों को तुम मत पैनाओ हतकडी, मत पैनाओ हतकडी मेरा धर्द नहीं मेरा है, सबका आहाकार है कोई नहीं पराया, मेरा घर सारा संसार है अभी देखते हैं, कोई नहीं पराया, पूरे विस्थार से ठीक है, दो दो पंक्ति लेका, दो दो लाइन्स लेका कोई नहीं पराया, मेरा घर सारा संसार है मैं न बन्दा हूँ देशिकाल, मैं न बन्दा हूँ देशिकाल की जंग लगी जंजीरों में, मैं न बन्दा हूँ देशिकाल की जंग लगी जंजीरों में मैं न कडा हूँ जाती पांती की उंची नीची भीरों में यहां पे खवी क्या कहना चाते हैं की देश तता समय की पुरानी जंग से भरी जंजीरों यहां पे जंग का आरत हैं रस्ट जंजीरों का आरत हैं देशिकाल अगला दो पंक्ति मेरा दर्म न कुछ शाई शब्दों का सिरफ ग्लाम है it is not that my dharm which I follow it is not in any other dharmic pustak में okay the religion books like Bible, Bhagavad Gita उसमें सब नहीं लिका है मैं बस कहता हूँ की प्यार है तो गडगड में राम है I say that if you show affection towards the manushya that is towards a person that is enough in that itself दर्राम भगवान है okay इश्वर उनी के उपर रहता है उसका that is इस संसार में मनुश्यों से उपर आपसी प्रेम मनुश्यों से उपर आपसी प्रेम देंगे तो होगा तो तब खन-खन में परमात्मा मिलते है ठीके कन-कन में परमात्मा का निवास होता है स्याही blackness मुझसे तुम न कहों मंदिर मस्जित पर मैं सर टेक दू don't tell me that go and go to मंदिर मस्जित and all I know where the God is present that is मेरा तो आराद्या आद्मी देवाले हर द्वार है मेरा आराद्या पुझा करने के लिए यो क्या काउन है पता है सब मनुश्य जो सब द्वार, सब गर्मे ही प्रस्तोत है मेरा तो आराद्या अने पूझा करने के योग्या कौन है मनुश्य देवाले हर द्वार है हर एक गर्मे मनुश्यको ओ धिवता समझते है कवी यही यहाँ पर वर्नन किया है ठीक है मुझसे तुम न कहूं मंदिर मस्जित पर मैं सर न ठेक दू मेरा तु आराध्या आदमी देवाले हर द्वार है अगला देखते हैं कोई नहीं पर आया मेरा गर सारा संसार है कोई नहीं पर आया मेरा गर सारा संसार है कहीं रहे कैसे भी मुझको प्यार हर इंसान है कहीं भी रहो लेकिन मुझे तो प्यार हर इंसान है मुझको अपनी मानवता पर बहुत बहुत अभिमान है मानवता यहां पर हुमानिटी I feel that humanity is the best thing I feel pride about my humanity So I feel everyone, all are God only So मुझको प्यार हर इंसान है यहां पर देखो कहीं रहे कैसे भी मुझको कहीं रहे कैसे भी मुझको प्यार हर इंसान है मुझको अपनी मानवता that is मेरे हमानिटी में ही मुझपर विश्वास है कि सारे मानो को अगर हम आपसी प्रेम देंगे तो हर इंसान में प्रेम देंगे तो आपसी प्रेम रखे तो वही है ईश्वर, God अरे नहीं देवत, अरे नहीं देवत्व, मुझे तो बाता है मनुजत्व हो I don't want to become saint or sage, okay I don't want to become swami or whatever it is or ईश्वर I just want, I want to be only the human and humanity I should follow the humanity और छोड कर प्यार नहीं, स्विकार सकल अमरत्व भी and I don't want to die for this, okay I just let me be a human and I'll be a human I'll follow my humanity and I don't want to become any god or saint अरे नहीं देवत्व, मुझे तो बाता है मनुजत्व हो और छोड कर प्यार नहीं, स्विकार सकल अमरत्व भी ठीक है? आगे देखते हैं भाता यानी प्लीजिंग, भाता का अर्थ है प्लीजिंग मनुजत्व मैन्होड and सकल, या इस ग्रोस अमरत्व इमॉर्थलिटी आगे देखते हैं मुझे सुनावो तुमना स्वर्ग सुक की सुकमार कहिया don't tell me the heavenly things, whatever happens स्वर्ग सुक की सुकमार कहिया I don't want to hear all these things मेरी धर्थी सुसा स्वर्ग से ज्यादा सुकमार है मैं, this earth is hundred times better than heaven he's, कभी started saying that okay, मुझे सुनावो तुम मुझे मत सुना, मुझे सुनावो तुमना स्वर्ग सुक की सुकमार कहानिया मेरी धर्थी सौ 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 सुर्ग सुबी बहुत सुकमार है सुकमार यानि very smooth he's saying कोई नहीं पर आया, मेरा गर सारा संसार है मैं सिकलाता हूँ कि जियो और जिने दो संसार को मैं सिकलाता हूँ, I will teach them जियो, कैसे जिना है इस संसार में कैसे जिना है संसार में जिने दो संसार को भी, okay कि जितना ज्यादा बांट सको तुम भांटो अपने प्यार को जितना भी आप चाहे अपने प्यार को अपसी भन्दन को भांटो तो वही हमारा एश्वर है क करके कभी कहना चाहते हैं मैं सिकलाता हूँ की जियो और जिनेदो समसार को जितना भांट, ज्यादा भांट सको तुम भांटो अपने प्यार को ठीक है? आगे दिखते हैं हसो इस तर, like that हसो इस तर की ये दुनिया में जो भी दुखी में रहता है न उनको वो भी हसे ठीक है? जो भी दुख में धलित, that is depressed है वह भी हसे यानि हसो इस तरह हसे तुमारे साथ दलित ये दूल भी चलो इस तरह कुछल जाए पग से कोई शूल भी या इसका अर्थ कहा है चलो इस तरह कुछल जाए पग से कोई शूल भी that is पग यानि याँपे फूट है और कुछल यानि क्रश्ट that is he's saying that you just walk where there is no thorns or the thorns should not pork in your food so you walk like that and you just spread the happiness and you also be happy and spread the happiness the difficulty the depression the depressed people also feel it happy okay like that you do so because he thinks that ये संसारी उसका घर है करके शुक न तुमारा केवल जग का भी उसमें कुछ बाग है अगर तुम सुक हो तो ये जग का भी उसमें बाग है ठीक है इस जग में भी जो मनुश्यत वहोते न उनका भी बाग है और फूल ढाल का पीचे पहले उपवन का स्रिंगार है अगर एक उपवन में फूल न होतो तो क्या कैसे क्या होगा अगर फूल एक एक फूल होने से थोड़ा मुश्कुल होगा लेकिन फूल इकटा होकर होने से उपवन में उसका सुन्दरता और अधिक होती है ऐसे ही यहां पर मनुश्य का भी कहा है कि डाल पर लगे एक एक का ही नहीं अपितू पूरे भाग का श्रिंगार पूरे भाग का यानि उपवन का श्रिंगार कहां पर होता है महत्व रखता है पूरे भाग में भहुत सारे फूल किलने से उसका महत्व है उपवन में तो इसका अर्थ है एक मानव ही नहीं संपूर्ण मनुश्या मानव जाती की कुशी ही सबसे अधिक महत्व है तो कुछ है क्योंकि इस अंसार में कोई भी पराया नहीं है कोई नहीं पराया मेरा गर सारा संसार है अभी देखते हैं मुझे मिली है प्यास विशमता का विश पीने के लिए मैं जन्मा हूं नहीं स्वयम हित जगहित जीने के लिए मुझे मिली है प्यास विशमता का विश पीने के लिए यहां पर जो भी दिफिकल्टी से नहीं वो पीने के लिए मैं जन्मा हूं मैं जन्मा हूं नहीं स्वयम हित जगहित जीने के लिए मैं इसलिए जन्मा हूं की जग को कैसे जीना है करके सिखाने के लिए ठीक है जग को कैसे जीना है जग में जग में रहने वाले मनुश कैसे जी सकते हैं वो सिखाने के लिए दर पैता हूं करके कहना चाहते है स्वयाम हेत, it is self-interest and जगेत, the space मुझे मिली है मुझे दी गई आग की इस थम में मैं आग लग सकूँ that is मुझे ऐसी आग मिली है मैं यहां पे क्यों जन्मा हूँ मैं आग की तरह जन्मा हूँ की यहां पे अंदकार है ना उसे मिठाने के लिए मैं पैदा हुआ हूँ मुझे दी गई आग की इस थम में मैं आग लगा सकूँ गीत मिले इसलिए की जग की सारी पीडा का सकूँ गीत भी मिली है की इस पूरे जग में जग में यानि यहां पर जो भी दुखी रहते हैं न उनको मैं घागा कर मैं उनकी पीडा को धूर भगाओं तो इसमें गीत मिली इसलिए कि जग की सारी पीडा घा सको कोई नहीं पर आया थम यानि धातनस पीडा पें यानि the sufferings मेरे धर्दी ले गीतों को तुम मत पैनाओ अतकडी यानि जो भी धर्द में भैटे होते हैं न उनको हतकडी मत पैनाओ और बिठा दो अपने एकी जगा पे मेरा धर्दी ले गीतों को तुम मत पैनाओ हतकडी मैं जो भी गीत गाती हैं उसको don't make me cuff don't tie the cuff मेरा दर्द नहीं मेरा है सबका आहाकार है it is not my own pain it is a person or resides in the world मेरे धर्दी ले गीतों को तुम मत पैनाओ हतकडी मेरा दर्द नहीं मेरा है कुछ आहाकार सबका आहाकार है हतकडी handcuff आहाकार outcry and कोई नहीं पराया मेरा गर सारा संसार है कोई नहीं पराया मेरा गर सारा संसार है तो संक्षिक में देखते हैं कि कवी क्या कहने चाते हैं कवी जैसे या ऐसे जीवन बिताने की भात कही है कि हर कोई एक दूसरे के साथ प्यार से रहे समाज के दलित वर्ग भी यानि दलित पूर फैमिली वर्ग में होते हैं कि कुशी का भी ध्यान रखा जाए तता जात पात था धर्म का बंदन मानवता से उपर न उटभाए ओके यहां तक हम इस पोयम कोई नहीं पराया खविता कतम हो चुका है तो आगे देखते हैं अगले पार्ट में सो धन्यवाद तो रिसीव अवर ओनलाइन लेसंस प्लीज प्रेस अब्सक्राइब बटन धन्यवाद